हाइटेक सीटी नुएडा में कुड़े का निस्तारन प्राजीकरन के लिए सिर्धर्ध साबित होता जा रहा है। कर रहे लोगों का कैना है कि सिजी नहम खाल हो गया है। कर रहे लोगों का कैना है कि यदि उनकी मांगों पर गंभेता से गवर नहीं किया गया तो वे पराधीकरन दफ्तर का गहराओ करेंगे। हमारी मुख्य मांग यह है कि यह सेक्टर चाउन में जो डंपिंग ग्राउंड हो रहा है। इसके पूरे आस पास के सेक्टर, सेक्टर त्रेपन, सेक्टर बाउन, सेक्टर बाईस सबसे ज्यादा अफ्रेकर दे रहा है। और यह कालोनी के बीच में, सेक्टरों के बीच में, जो यह सेक्टरों के बीच में डंपिंग ग्राउंड है। यह बिल्कुल आन्यदिर के रहा है। और इसे प्रादिकरण को भी समझना चाहिए। लोगों को कितनी परेशानी हो रही है। अभी तो अभी तो दंपिंग ग्राउंड में पूरा कमी जमा हुआ। जब पूरा-फूरा जमा होगा। इसकी गंध कहा-कहा ता पहुचे थी। हम प्रादिकरण से निवेधिन करते हैं। प्रादिकरण से सक्ति से निवेधिन करते हैं। कि यह डंपिंग ग्राउंड को आटाया जाए। इस पर अन्यत्र कहीं शिप्र काजाए। कहीं भी किसी में क्राइब कि नहीं कि दा जा था जो कि सेक्टर निल छर्मा है और मैं सेक्टर 22 में रहा हूं पिसले 23 चुवीश साल से और यह एक तरफ तो बोलती है जहां करना देखो गे वह तो जुर्माना होगा वसके उपर और यहां पूरे का पूरबंपिंग यार्ड बना दिया है फ्राइब यहां के देखी है एक तरफ कहा रहें गृेन ओ डेंबलट के इसा एलबावनسب है मोजिटनेंड पर्ट यहां यहां अम्हेजमेंट पार्क बनेगहा तो आज अह pouco डंपिंग हुसी गारे षोया अभी हम democratic way में demonstrate कर रहे हैं, अगर not authority, अगर कोई action नहीं लेगी, तो we will write to the higher authority, we will write to the prime minister, we will write to the chief minister and higher authority, pollution control board, and we will also write to NGT and we will also seek the legal action, this is against not authority. ।ücklich एकलिल सवय में सुचप हृतनी में एग न अगर हो बिर्कार हेह gefाण प्रमेन भी हो प्रेण। और कर दी कर दो एका हृति हृति को तुदि भी है।